Hello friends, welcome to special techno channel. Guys, इन दिनों जो सबसे ज्यादा सवाल मेरे से पूछा जा रहा था वो यही था कि सर इसरो का एग्जाम हमारा कब होगा, एडमिट कार्ड कब आएंगे। तो finally human space flight centre ने ऑफिशियली आपकी एग्जाम डेट को अनाउंस कर दिया है। अब यहाँ पे देखो कई तरीके के विद्यार्थी होंगे। एक विद्यार्थी वो है जो कहीं ना कहीं काफी टाइम से इंतजार कर रहे थे, यार पेपर बहुत जल्दी हो जाए, मेरी प्रिपरेशन तो बहुत अच्छी है। दूसरे टाइप के विद्यार्थी वो होंगे शायद थोड़ा समय हमको मिल जाए तो मेरी प्रिपरेशन और अच्छी हो जाए। दोनों के लिए ये वीडियो बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है because यहां पर हम लोग कंप्लीटली चीजों को डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले दूसरे टाइप के विद्यार्थी की यदि हम लोग बात करें जिनकी प्रिपरेशन शायद उतनी बेहतर नहीं हो पाई है, आपने अपने सिलेबस को टोटल तरीके से अच्छे तरीके से कवर नहीं कर पाया है, तो आपको घबराने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है because अभी भी आपके पास में वन मंथ से ज्यादा का समय बचा हुआ है। आपकी जो एग्जाम डेट है वो सेकेंड जनवरी 2025 रखी है, तो अभी देखोगे पूरा का पूरा दिसंबर मंथ आपके पास में बचा हुआ है। और इतना मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, यदि इस वन मंथ के समय को आपने सही से यूटिलाइज किया, सही से यूटिलाइज करने का मतलब ये मेरा बिल्कुल भी नहीं है कि आप बोलो सर मैं 12 घंटे पढ़ाई कर रहा हूं, मैं 15 घंटे पढ़ाई कर रहा हूं, क्या मेरा सिलेक्शन होगा या नहीं। आपका सिलेक्शन इस बात के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप अपनी प्रिपरेशन को, आप अपनी पढ़ाई को क्या इसरो का जो एग्जाम पैटर्न है उसके अकॉर्डिंग कर रहे हो, यानी कि सही डायरेक्शन में प्रिपरेशन कर रहे हो या नहीं। यदि आप लगे हो भाई दूसरे तरीके के क्वेश्चंस को करने, इसरो के हिसाब से आप पढ़ ही नहीं रहे हो, टेक्निकल को डीपली समझ ही नहीं रहे हो, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस को आपने पढ़ा ही नहीं है, तो आपका सिलेक्शन होने की संभावना ही नहीं है, क्योंकि वहां पे उसका पैटर्न ही अलग है। तो उन चीजों को समझना बेहद जरूरी है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग उसके बारे में भी डिस्कस कर रहे होंगे कि प्रिपरेशन आपको किस तरीके से करना है, इस वन मंथ का कैसे बहुत अच्छे तरीके से यूटिलाइज करना है। सबसे पहले यदि हम लोग बात करें, आप लोग देख सकते हो मैं ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर की ऑफिशियली वेबसाइट में हूं। यहां पर एक सेक्शन आपको मिल जाता है इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट एंड न्यूज का। इस इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट एंड न्यूज में आप लोग देखोगे सबसे यहां पे मिल जाता है computer based test for the scientist engineer and technical scientific assistant, उसके अलावा टेक्नीशियन जो आईटीआई स्टूडेंट्स की है, ड्राफ्टमैन बी एंड असिस्टेंट राजभाषा, इन सभी पोस्ट का एग्जाम को शेड्यूल किया है सेकेंड जनवरी 2025 को। ये चीज क्लियर हो रही है। अब मैं थोड़ा सा इसके ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट में ले चलता हूं, जहां पे चीजें कुछ क्लियर करता हूं। इस वैकेंसी के एडवर्टाइजमेंट नंबर की बात करें H S F C zero one R M T two thousand twenty four था। इसको 18 सितंबर 2024 को निकाला गया था। इसके अंतर्गत काफी सारी पोस्ट थी, जैसे कि आप देखोगे मेडिकल ऑफिसर, इसकी एग्जाम डेट को अनाउंस नहीं किया है। साइंटिस्ट इंजीनियर की जो पोस्ट है उसको अनाउंस कर दिया है। उसके अलावा टेक्निकल असिस्टेंट हो गया, साइंटिफिक असिस्टेंट, टेक्नीशियन भी, ड्राफ्टमैन भी, असिस्टेंट राजभाषा, यानी कि मेडिकल ऑफिसर पोस्ट को छोड़कर बाकी सभी पोस्ट का जो एग्जाम डेट है 25 जनवरी 2025 इन्होंने रखा है। अब ये चीज तो आप लोगों ने देख ली होगी कि कितनी पोस्ट हमारे में थी, क्या चीजें। अब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट जगह पर हम लोग चलते हैं जहां पर थोड़ा सा मुझे चीजें क्लियर करना बहुत महत्वपूर्ण है, स्पेशली यदि आप लोग आईटीआई स्टूडेंट्स हो। सबसे पहले यहां पर यदि आप लोग देखोगे, ये आप लोगों को मिल जाता है जहां पे आपका पूरा का पूरा एग्जाम पैटर्न बताया हुआ है। ये मुझे बहुत अच्छी से पता है कि आपको ये एग्जाम पैटर्न क्लियर है, लेकिन थोड़ा सा चीजों को समझ लो। ये वीडियो हो सकता है थोड़ा सा लंबा हो, लेकिन यदि आप इसको देखते हो और इसके हिसाब से अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाते हो तो आपको ये बात से बेफिक्र रहो, काफी ज्यादा फायदा बेसिकली होने वाला है। यहां पे क्या है, टेक्नीशियन ड्राफ्टमैन की यदि बात करें तो यहां पे देखो आपको एक चीज क्लियर होनी चाहिए कि क्या बोला है, टेक्निकल साइंटिफिक असिस्टेंट हो गया या फिर टेक्नीशियन भी या ड्राफ्टमैन भी, इनमें क्या रहेगा, 90 मिनट का समय होगा, 80 एमसीक्यू क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे होंगे। नेगेटिव मार्किंग भी है, वन बाय थर्ड की नेगेटिव मार्किंग है जो कि बहुत ही कॉमन है, यानी कि इतना नेगेटिव मार्किंग में आप टेक्निकल क्वेश्चन में यदि थोड़ा सा पकड़ है तो इसका बहुत ज्यादा इंपैक्ट आप लोगों का नहीं पड़ेगा। उसका मेन रीजन बेसिकली क्या है, मेन रीजन ये है क्योंकि आप जब कुछ क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करोगे जहां पे उनके करेक्ट आंसर आपसे नहीं भी आ रहे तो वहां पे आप ऑप्शन को एलिमिनेट कर पाओगे यदि फंडामेंटल आपका स्ट्रांग है। अब यहां पे थोड़े से समझने की आवश्यकता है, जो 80 टेक्निकल प्रश्न होंगे वो आपके डिसिप्लिन से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। अब यहां पे स्पेशली यदि जो भी टेक्निकल स्टूडेंट्स हैं, आईटीआई के स्टूडेंट्स हैं, फिटर के हैं या अदर मैकेनिकल ट्रेड से आप लोगों ने आईटीआई किया है और टेक्नीशियन बी में फॉर्म को फिल किया है, तो यहां पे एक चीज ध्यान रखिएगा आप लोग, आपको अपनी ट्रेड थ्योरी को बेहतर तरीके से कवर करना है। किस तरीके से कवर करना है आपको, देखो सबसे पहला काम आपका यह है कि इसरो के जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं, जरूरी नहीं है ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर के हो, जितने भी अलग अलग इसरो सेंटर के आपके पास में पेपर हैं उनको सॉल्व करना है। यदि पेपर आपके पास में नहीं है तो आपको पूरी की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। यहां पर आप लोग देख सकते हो ISRO previous year question paper discussion by special techno नाम से इस प्लेलिस्ट में मैंने सारे पेपर को डिस्कस किया हुआ है, वहां पे ए टू जेड सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो सबसे पहला काम है ये सीरीज आपकी कंप्लीट होना चाहिए। दूसरी, जो स्टूडेंट्स कोर्स में एनरोल हैं उनके लिए कोई दिक्कत नहीं, और जो स्टूडेंट्स ने अभी भी कोर्स को एनरोल नहीं किया है Special Techno एंड्रॉइड एप्लीकेशन पर, जहां पर मैंने इसरो क्रैश कोर्स 2024 लॉन्च किया था आप लोगों का जो ह्यूमन स्पेस फ्लाइट सेंटर की वैकेंसी के लिए, तो अभी भी आप ज्वाइन करके वन मंथ में कवर कर सकते हो। साथ ही साथ अभी के लिए उसके ऊपर ऑफर भी है फर्स्ट ट्वेंटी स्टूडेंट्स के लिए, जिसको आप ज्वाइन करने के लिए ऑफर प्राइस के लिए इस बार कोड को स्कैन करके डेफिनेटली ज्वाइन कर सकते हो।
इतना भरोसा रखिएगा, जो अमाउंट आप लोग पे करके वहां पे ज्वाइन करोगे ना, वो इंपॉर्टेंट समय आपके सामने है, कौन सा, जिस दिन आपका एग्जाम होने वाला है, और उसके बीच में गैप भी वन मंथ का है, तो आपकी जो एनर्जी होती है ना पढ़ाई की, वो लगभग फोर गुना हो जाती है, समझ रहे हो, क्योंकि टारगेट आपके सामने है। और इन दिनों में यदि आपने केवल और केवल उस कोर्स को कंप्लीट कर दिया ना गाइस, तो जो अस्सी प्रश्न है ना वो आपके बाहर नहीं जाने वाले, बस इतना भरोसा आप लोग रखिएगा। उसके अलावा आपका क्या होता है, जो अस्सी प्रश्न है ना, उसमें से ये मान के चलो कि सिक्सटी टू सेवेंटी प्रश्न आपके ट्रेड थ्योरी से रिलेटेड होंगे, इन डेप्थ क्वेश्चन पूछता है इसरो, प्रैक्टिकल बेसिस क्वेश्चन पूछता है इसरो। उसके अलावा टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चन आपके वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस के साइंस पोर्शन से होंगे, जो कि फिजिक्स से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। अब वो क्वेश्चन जो लोग सही से ध्यान दे रहे हैं ना, वो वहां से मेरिट बना ले जाएगा, तो उसको भी पूरी तरह से उसमें ध्यान रखा गया है। यदि आप वहां एनरोल हो तो ये आप बहुत भली बात ही समझते होंगे, और जो बच्चे नहीं एनरोल है डेफिनेटली वहां पे ज्वाइन करके आप अपनी प्रिपरेशन को बढ़ा सकते हो। तो ये चीज क्लियर हो गई। तो पहला काम आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सबसे पहले हल करना है। उससे होगा क्या, आपको एक आइडिया लग जाएगा कि एग्जैक्ट वो किस वे में क्वेश्चन पूछता है, कैसे टॉपिक से क्वेश्चन पूछता है, किस प्रकार के प्रैक्टिकल बेसिस क्वेश्चन पूछता है। अब मैं काफी लंबे समय से इसरो की प्रिपरेशन ऑलरेडी कराते आ रहा हूं, तो ये मुझे बहुत अच्छे तरीके से अनुभव है, तो बैच में इस बात का पूरा पूरा ध्यान बेसिकली रखा गया है। अब यहाँ पे उसके अलावा आपको वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का ध्यान रखना है। आप लोगों का स्किल टेस्ट नॉर्मल है, आप लोगों का क्वालिफाइंग नेचर का होता है स्किल टेस्ट, तो यहाँ पे आपको दिक्कत आने वाली नहीं है। बाकी आपकी जो फाइनल मेरिट है वो आप लोगों के रिटन एग्जाम, सीबीटी एग्जाम से ही बनेगी। तो यदि यहाँ पे जो 80 एमसीक्यू क्वेश्चन है ना, वहां पे आप 70 प्लस स्कोर कर रहे होंगे, 73, 75, जब भी आप अपना सिलेक्शन मान के चलिएगा, यदि आप लोग फिटर में अप्लाई किए हो तो। अदरवाइज जो है आप सिलेक्शन भूल जाओ कि मैं 60 नंबर ले आऊं और मेरा सिलेक्शन हो जाए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इन डेप्थ स्टूडेंट्स ऑलरेडी बहुत अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं। तो ये चीज, अब ये कैसे आएंगे, यहां पे देखो आपको अपनी एज को ढूंढना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि मेरे टेक्निकल में कुछ टॉपिक वीक है, मेरा हाइड्रोलिक न्यूमेटिक कंप्लीट नहीं है, मेरा वेल्डिंग कंप्लीट नहीं है, मेरा सीट मेटल कंप्लीट नहीं है, तो आप सोचो हो जाओ। चांसेस क्या है कि वहां से इन डेप्थ क्वेश्चंस यदि उसने उठा लिए, तीन चार तीन चार क्वेश्चन आपके गलत हो गए, बाहर हो गए। साथ ही साथ डब्ल्यूसीएस जो है, यदि वहां आपने फोकस नहीं किया तो भी आप गए। फिर करते रहो ना, कोई मतलब ही नहीं है करने का, क्योंकि आप आ ही नहीं रहे हो मेरिट में, ये आपको पहले से ही क्लियर है। आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग के क्वेश्चंस को नहीं मिस करना है, क्योंकि कभी-कभी तीन से चार क्वेश्चन इंजीनियरिंग ड्राइंग के डालता है। हालांकि इंजीनियरिंग ड्राइंग के तीन से चार लेक्चर्स में ही पूरा कंप्लीट है, तो उसमें आपको कुछ जाने वाला ही नहीं है, बैच आप लिए हो तो। चलिए, थैंक यू सो मच। तो ये सारी चीजें हैं और काफी समय है, थोड़ा सा सही तरीके से मेहनत करो। उसके लिए केवल एक ही टिप दूंगा, यदि आप previous year question paper discussion की वीडियोस आपने देखी है, उसके अलावा आपका जो टॉप 50 टेक्निकल क्लासेस वाली सीरीज है वो, और अभी जो सीरीज मैंने 10 क्लासेस लॉन्च करी थी, इन सीरीज को आप लोग बहुत सपोर्ट करेंगे ये सीरीज आपकी, क्योंकि ये सीरीज बेसिकली ये आपको केवल वो एमसीक्यू क्वेश्चंस को डिस्कस नहीं करता हूं, वहां पे एक आपको वे पता चल जाता है कि हाँ यार पेपर किस तरीके से आता है और किस तरीके से मुझे पढ़ना है इसरो का। तो वो चीजें जब होंगी ना तो आप खुद ब खुद जब बुक से भी पढ़ रहे होंगे, अदर स्टडी मटेरियल से भी पढ़ रहे होंगे, तो वहां से एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ यार ये एग्जैक्ट क्या मेरे रास्ते में ये क्वेश्चंस आ सकते हैं या नहीं। तो क्लियरली जो नहीं आने वाले क्वेश्चन है ना उनको आप एलिमिनेट करोगे, उनकी तरफ फोकस नहीं करोगे, वो कंटेंट अपने आप समझ में आने लगता है कि हाँ यार कौन सा कंटेंट इंपॉर्टेंट है और कौन सा नहीं है। सो मुझे उम्मीद है ये चीजों को समझ के आप अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ा रहे होंगे और तभी आप लोगों को बेसिकली फायदा मिलेगा। Thank you so much video देखने के लिए। Thanks for watching and bye bye.